हवाई सुरक्षा और हमले की तकनीक लगातार बदल रही है। फाइटर जेट से दुश्मन के ठिकाने पर हमला करने की युद्ध कला धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। देश में बैठे बैठे दुश्मन के बंकर, हथियार डिपो, पावर प्लांट आदि जहाँ चाहो ड्रोन से हमला कर दो। भारत में ऐसी तकनीक विकसित हो रही है। एक ऐसा हवाई हथियार तैयार हो रहा है, दूसरे की योजना बन रही है। आज आपको इन सब के बारे में बताएँगे कि कैसे भारत के वेपन्स जब दुश्मन के आसमान में गरजेंगे और बरसेंगे तो उनकी हालत पस्त हो जाएगी। चीन तो यूँ ही बैठे बैठे भारत का मजाक उड़ा रहा है कि भारत हमारा मुकाबला नहीं कर सकता, पर ये भारत उन्नीस सौ बासठ वाला भारत नहीं है, बदल चुका है। अब डीआरडीओ जो है वो ऐसे ऐसे वेपन बना रहा है और भारत की सैन्य शक्ति को चौथे आसमान पर ले जाने की तैयारी कर रहा है। यहाँ के वैज्ञानिक दिन रात अपनी मेहनत करके वेपन्स बना रहे हैं ताकि सीमा से में चारों तरफ जो दुश्मनों से घिरे हुए हैं उनसे मुकाबला डटकर मुकाबला किया जा सके और अपने देश की रक्षा किया जाए। डीआरडीओ की संस्था एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एस्टैब्लिशमेंट यानी एडीई ने हाल ही में एक टेंडर निकाला था जिसमें कहा गया था कि विंड ऐसे विंड टनल मॉडल की सप्लाई करनी है जिसकी आईआईटी कानपुर में मौजूद नेशनल टनल टेस्ट फैसिलिटी में टेस्टिंग होगी। ये टनल का नाम सुनते ही चीन के तो होश उड़ गए कि भारत टनल क्यों बनवा रहा है, बार बार जासूसी करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि ये एक सामान्य बात नहीं है। हम आपको बताते हैं कि ये टनल इसलिए बनवाया जा रहा है ताकि इसके अंदर भारत के FUFA F U F A की टेस्टिंग हो सके। आखिर देश का ये फूफा है क्या चीज़? इसका फुल फॉर्म है फ्यूचरिस्टिक अनमैन्ड फाइटर एयरक्राफ्ट। यह भविष्य का एक ऐसा फाइटर जेट होगा जो दुश्मन को चैन की नींद नहीं सोने देगा। इसके लिए टनल की मांग उठने से यह पता चलता है कि Bharat stealth wing flying S W F के मामले में भी तेजी से काम करना चाह रहा है। भारतीय मानव रहित स्ट्राइक एयर व्हीकल यानी आई यू एस ए वी बनाने की तैयारी भी चल रही है।
यह प्रोजेक्ट अभी बेहद शुरुआती दौर में है, इसलिए इसके बारे में ज़्यादा जानकारी कहीं भी शेयर नहीं की गई है। ना ही इसके प्लान को लेकर कहीं ज़्यादा सूचना है, लेकिन दुनिया भर में इस तरह के प्रोजेक्ट्स पर जो काम चल रहा है, उसी तकनीक को स्वदेशी तरीके से पेश किए जाने की उम्मीद है। कई देश मानव रहित फाइटर एयरक्राफ्ट बनाने के प्रयास में जुटे हैं ताकि मिलिट्री की ताकत कई स्तर पर सुधार लाई जा सके। FUFA के ज़रिए भारत चार तरह के बड़े काम कर पाएगा। पहला, स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव, दूसरा, क्लोज एयर सपोर्ट, तीसरा, मिसाइल ऑफेंसिव, चौथा, दुश्मन की हवाई सुरक्षा को भेदना यानी सीड, और दुश्मन की हवाई सुरक्षा को खत्म करना यानी डीड, डेड, DEAD। इन चारों कामों के ज़रिए भारत किसी भी दुश्मन की हालत को पस्त कर सकता है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ऐसी ही ऑटोनॉमस मानव रहित एरियल व्हीकल यानी CAT's WARRIOR पर भी काम कर रहा है। यह अन्य लड़ाकू विमानों के सपोर्ट में साथ में आसमान में उड़ेगा। इसका अधिकतम टेक ऑफ़ वज़न 2100 किलोग्राम होगा, लेकिन इसके भविष्य के स्वरूप FUFA का टेक ऑफ़ वज़न 5500 किलोग्राम होगा। यह 1500 किलोग्राम का पेलोड ले जाएगा, यानी यह CAT's WARRIOR से बड़ा होगा। इसके अलावा भारत हाइपरसोनिक हथियार, ग्लाइडर हथियार बना रहा है, उसका परीक्षण भी कर चुका है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने मानव रहित स्क्रैमजेट का हाइपरसोनिक स्पीड फ़्लाइट का सफल परीक्षण साल 2020 में ही किया था। इसे HSTDV यानी हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर व्हीकल कहते हैं। हाइपरसोनिक स्पीड फ़्लाइट के लिए मानव रहित स्क्रैमजेट प्रदर्शन विमान है, जो विमान 6126 से 12251 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़े, उसे हाइपरसोनिक विमान कहते हैं। मानव के भारत के HSTDV का परीक्षण 20 सेकंड से भी कम समय का था। हालाँकि फ़िलहाल इसकी गति करीब 7500 किलोमीटर प्रति घंटा थी, लेकिन भविष्य में इसे घटाया या बढ़ाया जा सकता है। इस यान से यात्रा का तो की ही जा सकती है, साथ ही दुश्मन पर पलक झपकते ही बम गिराए जा सकते हैं या फिर इस यान को ही बम के रूप में गिराया जा सकता है।
रूस और भारत मिलकर ब्रह्मोस टू हाइपरसोनिक मिसाइल भी बना रहे हैं। इसमें वही स्क्रैमजेट इंजन लगाया जाएगा जो इसे शानदार गति और ग्लाइड करने की क्षमता प्रदान करेगा। इस मिसाइल की रेंज अधिकतम 600 किलोमीटर होगी, लेकिन इसकी गति बहुत ज़्यादा होगी। यह मैक सेवन यानी 8575 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दुश्मन पर धावा बोलेगी। इसे जहाज़, पनडुब्बी, विमान या ज़मीन पर लगाए गए लॉन्च पैड से दागा जा सकेगा। ऐसे माना जा रहा है कि यह मिसाइल अगले साल तक तैयार हो जाएगी। भारत का यह पहला हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल होगा। फ़िलहाल यह कॉन्सेप्ट के स्तर पर है। उम्मीद जताई जा रही है कि यह मैक फाइव यानी करीब 4000 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ेगा। भारत सरकार के साथ एक निजी कंपनी मिलकर इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। इसका आधिकारिक नाम H G V two zero two F रखा गया है। इसके डिज़ाइन की तस्वीर सामने नहीं आई है। आज के समय में ये सवाल उठता है कि आखिर परमाणु हथियार या पारंपरिक हथियार से बढ़कर कुछ बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? सवाल ये भी उठता है कि हाइपरसोनिक विमान या मिसाइल की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? इसकी वजह है अमेरिका। अमेरिका पिछले कुछ सालों से लगातार हाइपरसोनिक मिसाइल और विमान बनाने का प्रयास कर रहा है। हालाँकि रूस उससे भी इस मामले में आगे निकल चुका है। रूस के पास कई हाइपरसोनिक मिसाइलें हैं। भारत के पड़ोसी देश चीन के पास भी इस तरह के हथियार के होने की खबर है। ऐसे में ज़रूरी है कि रणनीतिक स्तर पर संतुलन बनाए रखने के लिए हाइपरसोनिक हथियार या विमान को जल्द ही जल्द बना लेना चाहिए। यही वजह है कि भारत ब्रह्मोस टू हाइपरसोनिक भी मिसाइल बना रहा है, जिसमें स्क्रैमजेट इंजन लगाया जाएगा, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया। अब हाइपरसोनिक हथियार होते क्या हैं? हाइपरसोनिक हथियार वो होते हैं जो साउंड की गति से पाँच गुना ज़्यादा स्पीड में चले, यानी 6100 किलोमीटर प्रति घंटा या उससे ज़्यादा भी। भारत ने भी जो परीक्षण किया था, उस यह हथियार पिछले टेस्ट में ही पिचहत्तर सौ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार हासिल कर चुका है। भविष्य में इसे 12000 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुँचाने का प्रयास होगा, जिससे इसकी गति भी तेज होगी और ये उसको दुश्मन को ट्रैक करके मार गिराना भी जो है उसके लिए आसान होगा।
और भविष्य में तो ये हथियार और भी हो जाएँगे खतरनाक, क्योंकि भविष्य में हाइपरसोनिक हथियारों का जखीरा बढ़ेगा और ये ज़्यादा घातक होंगे। अमेरिका तो जो बना सो रहा है, ऐसे हथियार बना रहा है जो बैलिस्टिक मिसाइल की तरह लॉन्च होगा, लेकिन टारगेट को ध्वस्त करने से पहले उसकी गति आवाज़ की गति से आठ गुना ज़्यादा हो जाएगी। अमेरिका ऐसी तकनीक का परीक्षण अपने जमवॉल्ट क्लास विध्वंसक से कर रहा है। क्या किसी भी मिसाइल को हाइपरसोनिक बना सकते हैं? किसी भी क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल की गति तेज होती है, इनकी गति और दिशा को ट्रैक कर सकते हैं, इन्हें मार कर गिरा सकते हैं, लेकिन गति 6100 किलोमीटर प्रति घंटा या उससे ज़्यादा होती है तो इन्हें गिराना लगभग असंभव हो जाता है। अगर खुद से दिशा बदलने की तकनीक लगा दी जाए तो फिर इन्हें ट्रैक करना भी बहुत ही मुश्किल हो जाता है। हाइपरसोनिक हथियार कितने प्रकार के होते हैं? ये दो प्रकार के होते हैं, एक ग्लाइड व्हीकल्स, दूसरे क्रूज व्हीकल्स, क्रूज मिसाइल्स। फिलहाल दुनिया के ज़्यादातर देश, यहाँ तक कि भारत भी हाइपरसोनिक ग्लाइड पर ध्यान दे रहे हैं। असल में इन ग्लाइड व्हीकल्स के पीछे मिसाइल लगाई जाती है। एक तय दूरी तक करने के बाद मिसाइल अलग हो जाती है, उसके बाद ग्लाइड व्हीकल्स खुद ही दिशा और गति तय करके उस टारगेट की ओर बढ़ जाते हैं। और इन हथियारों में स्क्रैमजेट इंजन होता है जो हवा में मौजूद ऑक्सीजन का इस्तेमाल करके तेजी से उड़ता है। आपका क्या विचार है? कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।